तो hey guys this is Sachin and आज के समय बात करने वाले मैं डीएसयू के अंदर जो भी कंप्यूटर इंजीनियरिंग के जो कोर्स है यार उसके बारे में, इस कोर्स का आगे का भविष्य क्या है। काफ़ी बच्चों का कमेंट्स आए थे कि भैया कोर्स रिव्यू पे भी वीडियो बनाओ यार, ये कोर्स किस प्रकार का है, आगे का फ्यूचर क्या है, आगे का करियर अपॉर्चुनिटीज़ क्या है, कौन कौन से ऐसे कॉलेज है जो कि इसके लिए बेस्ट है एंड इसकी जो पैकेजेस है वो कितनी जाती है, ठीक है, इसकी कितनी सीट्स है, कितनी Fees है, इन सभी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है लेकिन यार आपको पूरी जानकारी होगी इस वीडियो में। computer science से रिलेटेड डीएसयू के अंदर जितनी भी कंपनीज है उन सभी के बारे में भी डिस्कस करेंगे, कितनी पैकेज है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं यार वीडियो को बिना देरी करे। तो यहाँ पे अगर आप वेबसाइट पे चलेंगे यार, देखो computer science के लिए जो बेस्ट इन्फॉर्मेशन हमें मिल सकती है वो डीएसयू की वेबसाइट्स के अलावा और कहीं मटेरियल नहीं मिल सकता। तो इसी के साथ ही हम चलते हैं अपनी वेबसाइट के computer science वाले चैप्टर में, ठीक है। तो चैप्टर वाले इस वाले चैप्टर में मतलब कि इस वाले पेज पे हम आ गए हैं। तो यहाँ पे अगर आप करेंगे तो यहाँ पे थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे रखी है computer science होती क्या है एंड आगे का भविष्य क्या है इन सभी का। ठीक है, यहाँ पे मैं शॉर्ट में बता देता हूँ कि आगे वाले जो सबसे पहले अगर हम Scope की बात करें यार इस कोर्स की, तो यार इसका आने वाले बहुत ही ज़्यादा बड़ा Scope होने वाला है, क्योंकि हमारी जो इंडिया है वो धीरे धीरे डेवलप हो रहा है एंड इस इंडिया को डेवलप करने के लिए यार IT department को हमारे तगड़ा करने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। जितनी भी कंपनीज है यार वो सबसे ज़्यादा IT department में ही अपना फोकस करती है, क्योंकि यार जो भी कंपनी है उसके जो IT department अगर तगड़ा होगा तो उस कंपनी का भी आगे का फ्लो होगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से हमारी कंट्री को अगर आगे डेवलप करना है तो उसके जो IT department है, IT companies है, उसका भी अच्छा होना ज़रूरी है, ठीक है। एंड यार यहाँ पे अगर कोर्स की बात करें इस कोर्स की टॉपिक्स की, तो यार यहाँ पे आपको देख सकते हैं कंप्यूटर प्रोग्रामिंग से रिलेटेड आपको computer programming, operating system, networking, database, इस चीज़ के आपकी जरूरत पड़ेगी, ठीक है। पर इसका Scope भी ज़्यादा है, तो मेरे हिसाब से जो जितने भी नंबर ऑफ एप्लीकेशन इस साल डीएसयू के अंदर आए हैं डिप्लोमा के लिए, उसमें सबसे ज़्यादा मेरे हिसाब से यार computer science से रिलेटेड है, क्योंकि इसका जो कंपटीशन है यार वो साथ के साथ इसका बढ़ता भी जा रहा है। एंड आगे वाले भविष्य में डीएसयू के अंदर जिस जिसने यार इस कोर्स को अप्लाई कर रखा है उसका तो और फ्यूचर ब्राइट है। उसका पीछे रीज़न यार मैं आगे चल के आपको बताऊँगा, ठीक है। सबसे पहले अगर हम इसकी सीट्स की बात करें तो टोटल इसमें सीट्स थी जो सिक्स हंड्रेड सीट्स है, लेकिन यार ये सीट्स बस इतनी ही नहीं है, इसका थोड़ी सी आगे पीछे हो जाती है। तो यहाँ पे बच्चे कहाँ पे कंफ्यूजन में रहेंगे, भैया सिक्स हंड्रेड के अंदर हमारे पास नाम नहीं आया तो हमारा एडमिशन नहीं होगा। नहीं यार ऐसा नहीं है, इसके सीट्स थोड़ी सी वो आगे पीछे बढ़ जाती है, ठीक है। यहाँ पे अगर लोकेशंस की बात करें, मतलब कि ये जो कोर्स है यार वो कौन कौन से कैंपसेस में रन करवाया जा रहा है, तो ये टोटल सिक्स कोर्सेज है, सिक्स कॉलेजेस है जिस जिसमें ये कोर्स रन करवाया जाता है। Ambedkar Shakarpur campus, Bhai Parmanand second Shakarpur second campus and Dwarka campus, ठीक है। यहाँ पे राजौरी Campus, गुरु नानक Campus मतलब कि रोहिणी Campus, एंड यहाँ पे कस्तूरबा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी मतलब कि प्रीतमपुरा Campus. तो यहाँ पे काफ़ी बच्चे यहाँ पे पूछेंगे भैया इस कोर्स के लिए सबसे बेस्ट कॉलेज कौन सा है, ठीक है। देखो यार वैसे तो इस कोर्स के लिए सारे कॉलेज बेस्ट है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग यार यहाँ पे अगर देखा जाए तो बेस्ट कॉलेज यहाँ पे द्वारका, यहाँ पे फिर गुरु नानक देव ऑफ टेक्नोलॉजी, फिर अंबेडकर, ठीक है। यहाँ पे बॉयज़ की बात करूँ एंड गर्ल्स की बात करें यार, गर्ल्स के लिए तो कस्तूरबा से बेस्ट कोई हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये जो कॉलेज है वो गर्ल्स के लिए ही है, कस्तूरबा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। तो गर्ल्स के लिए इससे बेस्ट कॉलेज और कोई नहीं हो सकता। बाकी देखो यार ये जितने भी कॉलेजेस वो सारे बेस्ट है, ऐसी बात नहीं है कि एक भी ख़राब है, ठीक है। डीएसयू के अंदर जितने भी कॉलेजेस है वो सभी ब्रांचेस के लिए, सभी के लिए बेस्ट है। प्लेसमेंट पैकेजेस है वो ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है, सभी की कंपनी सेम है। एंड यहाँ पे अगर बात करें इस कोर्स को कौन कौन से बच्चे ले सकते हैं यार, जिसमें क्यूरियोसिटी है अपनी सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, वेबसाइट डेवलपमेंट से रिलेटेड, बैकएंड से डेवलपमेंट से, इनोवेशन का जिसके अंदर क्यूरियोसिटी है यार, सॉफ्टवेयर से रिलेटेड उनके साथ खेलने का यार उनके अंदर क्यूरियोसिटी है, उस छात्र के लिए ये कोर्स बेस्ट है, ठीक है, ये इंडस्ट्री बेस्ट है, ठीक है। अगर इसकी बात करें यहाँ पे फिर यार सेमेस्टर कोर्सेज की यहाँ पे डिटेल दे रखी है इस वेबसाइट पे। एंड यहाँ पे अगर देखें आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मैंने पहले ही से ओपन करके रखा हुआ है, तो यहाँ पे आपको इस कोर्स में आपको मिलेगा क्या क्या, वो सारी चीज़ दे रखी है। यहाँ पे फर्स्ट ईयर में दो सेमेस्टर्स होते हैं, एक सेमेस्टर सिक्स मंथ का होता है, मैं बता दिया, ठीक है। तो मैंने बता दिया कि आपका जो एक सेमेस्टर है वो सिक्स मंथ का होता है एंड पूरे एक साल के अंदर आपके पास दो सेमेस्टर होते हैं। तो यहाँ पे सेमेस्टर वाइज के आपके कौन कौन से सिलेबस, आपको कौन कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाएंगे, ये सारे है। ये जो पीडीएफ है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। एंड यार यहाँ पे आपको ये चीज़ की बात करें अगर सेकंड लास्ट पेज की यहाँ पे अगर बात करें यार ये क्या चीज़ है, तो यार ये जो जितने भी ऑप्शनल सब्जेक्ट्स है, ठीक है, ये ऑप्शनल सब्जेक्ट भी आपको पढ़ाए जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर बात करें फिर इसकी Fees की बात करें यार, Fees पहले पे चलते हैं, ठीक है। अगर इस Fees की बात करें कंप्यूटर इंजीनियरिंग की जितनी भी छह कैंपसेस है उन सभी कैंपसेस के सेम Fees स्ट्रक्चर है। यहाँ पे फर्स्ट ईयर की बात करें तो फिफ्टीन थाउजेंड आपको देना पड़ सकता है एंड सेकंड की बात करें तो sixteen thousand five hundred and third की बात करें तो eighteen thousand one hundred fifty fees है। वो काफ़ी बच्चे बोलेंगे यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा Fees है, इसके पीछे रीज़न है यार। देखो यहाँ पे लास्ट ईयर तक यह बहुत ही कम Fees ले करते थे। यहाँ पे फर्स्ट ईयर का होता था एट थाउजेंड एंड फिर सिक्स थाउजेंड सिक्स थाउजेंड के आसपास होता था जनरल कैटेगरी वालों के लिए, ठीक है। यहाँ पे अगर बात करें इस साल यहाँ पे कोर्स क्यों एक्सटेंड करवाया जाए, यहाँ पे Fees क्यों एक्सटेंड करी है, इंक्रीज क्यों करी है, तो देखो इसके पीछे रीजन है। देखो आपको मैं वेबसाइट पे ले चलता हूँ, डीएसयू के मेन वेबसाइट पे। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो कंपनीज पार्टनर सेक्शन है यहाँ पे आप चलेंगे तो देखो ये डीएसयू ने पहले से ही आपके लिए तैयारी कर रखी है यार। कैंपसेस से जितने भी पार्टनर्स है, जितने भी कैंपसेस प्लेसमेंट देने आते हैं, उन सभी कॉलेजेस, उन सभी कॉलेज के जितने भी कंपनीज है उन सभी से पहले से ही टाई अप कर रखा है कि भैया हमारे कॉलेज में आप आओगे एंड हमारे बच्चों को प्लेसमेंट दे के जाओगे। देखो यार ये जो यूनिवर्सिटी है हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट की गारंटी नहीं लेती है, लेकिन डीएसयू इतनी गारंटी जरूर देती है यार कि हमारे जितनी भी कंपनीज है एंड जितनी भी हमारे पास स्टूडेंट्स है उनको यार अपने साथ के साथ बात करवा के जाएंगे। बाकी कॉलेज एंड फिर स्टूडेंट के बीच में क्या मैटर है, वो उनको नौकरी करना है या जॉब प्राप्त करनी है या नहीं करनी है, फिर उस पर डिपेंड करता है, ठीक है, स्टूडेंट पे डिपेंड करता है। लेकिन डीएसयू का कहना है कि यार हम स्टूडेंट को कंपनी से बात करवा के ही छोड़ेंगे, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट पैकेज की गारंटी नहीं देती है ये डीएसयू, लेकिन हाँ इतना है कि हंड्रेड परसेंट आपकी बात जरूर करवा देगी कंपनी से रिलेटेड, ठीक है। तो यार सिंस इस कंपनी डीएसयू ने यार कंपनी से पहले से ही टाई अप कर रखा है, आप देख सकते हैं कितनी सारी कंपनीज है, हर एक डिपार्टमेंट के लिए अलग अलग कंपनीज है, ठीक है। तो इस कंपनीज को पहले से ही टाई अप करने के एंड यहाँ पे थोड़ा सा और चांसेस बढ़ जाता है कंपनीज आने का। तो यार यहाँ पे प्लीज कंपनीज आई है तो बात करवा के आप अगर जाएंगे तो यार प्लेसमेंट की जितनी भी पहले अगर फोर्टी परसेंट चांस थे प्लेसमेंट की, तो यार अभी एट्टी परसेंट से नाइन्टी परसेंट चांस है प्लेसमेंट की। तो इसी प्रकार की वजह से यार कंपनी से टाई अप करने की वजह से यहाँ पे जो Fees है वो बढ़ाया गया है। तो बाद में अब ये मत कहना कि भैया ये Fees क्यों बढ़ाया है, ठीक है, मैंने रीज़न बता दिया, यही कारण है कि इसका जो मेन कारण है यही चीज़ है, ठीक है। एंड आपके जितने भी कॉलेजेस है वो और यार वो पहले से जितने भी मान लीजिए कि काफ़ी बच्चों की काफ़ी कॉलेज में यार लैब्स नहीं थे, ठीक है। एंड यार यहाँ पे काफ़ी बच्चों की जितनी भी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं थे काफ़ी कॉलेजेस के, तो उस इंफ्रास्ट्रक्चर को भी डेवलप किया गया है, ठीक है। तो इन सभी के जो फैसिलिटी है यार, मतलब कि आप जब का अब आपका एडमिशन होगा इस कॉलेज में, किसी भी कॉलेज में, तो आपको एक पूरे रिन्यूएबल कॉलेज मिलेगा, एकदम बेस्ट कॉलेज मिलेगा डीएसयू के अंदर, ठीक है। तो इसके कारण की वजह से यार देखो काफ़ी सारी इंफ्रास्ट्रक्चर में थोड़ा सा डेवलपमेंट किया गया है, तो इसका कारण की वजह से ही यार ये Fees स्ट्रक्चर यहाँ पे बढ़ा है। अगर इसके Scope की बात करें तो यार Scope इसका बहुत ही तगड़ा होने वाला है, ठीक है। आने वाले इस भविष्य में कंप्यूटर इंजीनियरिंग आईटी डिपार्टमेंट आगे वाले भविष्य में बहुत ज़्यादा डेवलप करने वाला है, इसलिए ये कोर्स मेरे हिसाब से बेस्ट है, ठीक है। अगर आपको करना है तो आप डीएसयू की वेबसाइट पर जाके यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर बात करें कोर्स हाईलाइट्स की, तो यार यहाँ पे आपको थोड़ी सी ये आप देख सकते हैं काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे आपकी दे रखी है, ठीक है। ये यहाँ पे फिर ये यहाँ पे स्कॉलरशिप भी है यार, स्कॉलरशिप की चिंता मत करो, स्कॉलरशिप वाली वीडियो मैंने बना रखी है, आप अगर आपने नहीं देखी है तो वो जाके देख लेना स्कॉलरशिप वाली वीडियो किस प्रकार से है, ठीक है। यहाँ पे आपको देख रहे हैं प्लेसमेंट सपोर्ट, आपको एक्टिव प्लेसमेंट सपोर्ट दे रखी है, मतलब कि वही चीज़ मैंने बताई कि कंपनी से पहले से ही टाइप कर रखा है यार। एंड फिर यहाँ पे जॉब का जो चांसेस है वो थोड़े से और एक्सटेंड बन जाती है, प्लेसमेंट के चांसेस थोड़ी सी यार एक्सटेंड हो जाती है अगर आप डीएसयू के अंदर एडमिशन लेते हो तो, ठीक है। यहाँ पे अगर फैकल्टीज़ की बात करें तो फैकल्टीज़ यार बहुत ही अच्छी फैकल्टीज़ है, आपको स्किल से रिलेटेड आपको यहाँ पे पढ़वाया जाएगा। एंड यार डीएसयू का यार मेन मकसद है यार कि आपको 80% से ज़्यादा आपको प्रैक्टिकल नॉलेज दिया जाएगा एंड यार यहाँ पे 20% से आपके पास आपको यहाँ पे थियरी क्लासेस दी जाएगी, ठीक है। तो थियरी आपके पास कम है, यहाँ पे प्रैक्टिकल नॉलेज आपको ज़्यादा मिलेगी डीएसयू के अंदर, ठीक है। तो यार मेरे हिसाब से अगर जिस बच्चों ने computer science के लिए अपना मन बना लिया है वो बहुत ही अच्छा है, ठीक है। आगे वाले भविष्य में बहुत ज़्यादा इसका इंफ्रास्ट्रक्चर है, ठीक है। अगर बात करें इसकी पैकेजेस की तो यार प्लेसमेंट पैकेजेस जितने भी डिप्लोमा कोर्सेज है वो यार around two three lakh per annum के आसपास आपका लग जाता है, two point five three three point five के आसपास आपका चला जाता है यहाँ पे पैकेज की बात करें अगर computer science की, ठीक है, डिप्लोमा बेसिस पे। इसके बाद अगर इसके करियर अपॉर्चुनिटीज़ की बात करें यार, इसके पास आप कौन कौन से ऐसी चीज़ कर सकते हो, तो यहाँ पे अगर बात करें तो यार यहाँ पे आपके पास डीएसयू के अंदर आप डिप्लोमा करने के बाद आप बीटेक भी कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको हायर स्टडी करनी है तो बीटेक कर सकते हो, या तो अगर आपको हायर स्टडी नहीं करनी है तो आप Campus प्लेसमेंट ले सकते हो। Campus प्लेसमेंट की बात करी यार मैंने two point five three lakh थ्री पॉइंट फाइव तक आपका पर एनम के हिसाब से आपका यहाँ पे पैकेज जाता है, ठीक है। सभी कॉलेजेस के जितने भी छः छः Campus है यार, सभी का ऑलमोस्ट सेम कैंप आपकी प्लेसमेंट है, ठीक है। एंड यहाँ पे अगर बात करें कंप्यूटर, यहाँ पे ये फिर ये कंपनीज़ की, तो पहले से ही कंपनीज मैंने बता दी, काफ़ी अच्छी अच्छी कंपनीज है, हर एक डिपार्टमेंट के लिए अलग अलग कंपनीज है, ठीक है। ये सारे टोटल यहाँ पे कंपनीज है, आप देख लेना जो भी अच्छा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें आगे की फ्यूचर की बात करें, फ्यूचर बेस्ट है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। एंड लास्ट में यार आपको एक डॉक्यूमेंट्री अटैच कर दूंगा, I hope आप उसको यार देख लेना, ठीक है। उसका क्रेडिट मैं डीएसयू को ही दूंगा क्योंकि वहां से मैं मैंने वो निकाला है, ठीक है। एंड इसकी एलिजिबिलिटी की बात करें लास्ट में यार देखो इसके टेंथ, जिस जिसने टेंथ कर रखा है या टेंथ प्लस टू कर रखा है वो इस कोर्स को अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कंप्यूटर इंजीनियरिंग से रिलेटेड। कोई और इन्फॉर्मेशन अगर छूट गई हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलना, मैं उसका जवाब दे दूंगा। अगर ऐसे ही वीडियो अगर और चाहिए तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलना। तब तक के लिए चलते हैं, take care, see have a great day, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड लास्ट में आपको अब ये रही आपकी documentary start।
Hi, my name is Riya Girotra. I am a student of Computer Science and Engineering Diploma from Kasturba Institute of Technology, which is now DSEU Pitampura campus. मेरा ओवरऑल लर्निंग एक्सपीरियंस मेरे Campus में बहुत ही बेस्ट रहा। मुझे ना सिर्फ कंप्यूटर एप्लीकेशंस बल्कि डिफरेंट सब्जेक्ट्स के बारे में भी जानने को मिला, जैसे कि basic electronics, entrepreneurship and development जैसे सब्जेक्ट, जिसने ना सिर्फ मेरा एकेडमिक्स में और ध्यान खींचा बल्कि मुझे एज एन इंडिविजुअल भी एक अच्छी ग्रोथ दी। अगर मैं थ्योरी की बात करूँ तो थ्योरी में मुझे काफ़ी कुछ सीखने को मिला, specially if I would talk about my computer subject such as C, C plus plus and Java. अगर मैं प्रैक्टिकल नॉलेज की बात करूँ तो मेरे सारे के सारे टीचर्स ने इतना सपोर्ट किया, जिन्होंने ना सिर्फ मुझे एज एन इंडिविजुअली प्रैक्टिकल में ग्रोथ करने में हेल्प की, बल्कि मुझे उस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट डेवलप करने में भी काफ़ी हेल्प की। अगर मैं अपने फैकल्टी मेंबर्स की बात करूं तो मेरे सारे फैकल्टी मेंबर्स ने मुझे बहुत सपोर्ट किया, स्पेशली वीकली सेमिनार्स जिन जो कि वुमेन सेफ्टी पर थे, डेंटल हाइजीन पर थे, जिन्होंने ना सिर्फ हमारा इंटरेस्ट हमारे कॉलेज की तरफ रखा बल्कि हमें कुछ और सीखने को भी दिया अपार्ट फ्रॉम एकेडमिक्स। अगर मैं बात करूँ हमारे फर्दर स्टडीज़ की, सो सिर्फ डिप्लोमा के बाद I was just offered a job of two point five lakhs per annum, जो कि डिप्लोमा के बाद एक काफ़ी अच्छी अर्निंग थी। मुझे मेरे Campus ने ना सिर्फ इंटरव्यूज़ के लिए, एक्सपीरियंस के लिए प्रिपेयर किया, बल्कि मुझे ये भी बताया कि अगर मैं इसके बाद अगर फर्दर स्टडीज़ करना चाहती हूँ तो मैं बीटेक के लिए जा सकती हूँ। If I don't want to do further studies तो मैं इसी Campus के थ्रू Campus प्लेसमेंट लेकर एक अच्छी रेप्यूटेड कंपनी में डिप्लोमा के बाद ही जॉब कर सकती हूँ। अगर आप computer science में इंटरेस्टेड हैं, सॉफ्टवेयर में इंटरेस्टेड हैं, अगर आप बैकएंड के काम में इंटरेस्टेड हैं and if you are innovative too, so I guess आपको भी computer science के कोर्स में ज़रूर एनरोल करना चाहिए, just like me, and in order to get more benefits.
Good afternoon, myself Sudipta Acharji, working as a lecturer in computer engineering, DSEU campus Rohini.
Regarding this syllabus restructuring at the time of beginning, it was in our mind that mainly we focused to develop the skill among the students. Syllabus के अंदर हमने कोशिश की है कि कैसे स्किल जो आउटकम जो है स्किल बेस्ड है, स्टूडेंट्स के अंदर एक प्रॉब्लम सॉल्विंग माइंड सेटअप करना, एक एंटरप्रेन्योरशिप माइंड जो खुद भी कुछ after completion of this course खुद भी कुछ कर सके, उसको प्रॉब्लम को एनालाइज करना, कैसे उसको सॉल्यूशन करना है और मार्केट में मतलब इंडस्ट्री में एक रीजनेबल सॉल्यूशन प्रोवाइड करने के बाद उसके जो कॉम्पिटेंसी है उस मतलब एग्जीक्यूट करना। और इस दौरान जो स्किल बेस्ड कोर्स है हमने सब कुछ इनकॉर्पोरेट किए इसके अंदर में, जैसे बेसिक जो प्रोग्रामिंग स्किल है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इन सी, ठीक है, जावा, उसके जो स्किल्स, जो उसके लॉजिक आइडेंटिफाई, मार्केट में एक्सपोजर, कैसे उसको एग्जीक्यूट करते हैं। फिर हमने इस कोर्स में ऐसे कुछ ई सर्टिफिकेशंस, नैपटेल्स, स्वयं प्लेटफॉर्म में जो है वो कोर्स यहाँ पे हमने इंक्लूड किए हैं। इंडस्ट्री विजिट भी एक ऑप्शन है ये यहाँ पे स्टूडेंट में, तो इंडस्ट्री में जाके स्टूडेंट्स एक्सपोज कर पाएंगे, देख पाएंगे कि how they work there. And इसी दौरान उसके अंदर में एक स्किल माइंड जो है, मतलब एंटरप्रेन्योरशिप माइंड व खुद के जो डेवलपमेंट जो है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स जो है वो डेवलप करने का कोशिश किया हमने इसके अंदर में। प्लस जो है यहाँ पे जो कैंपसिंग इंटरव्यू, हमारे जो DSEU university campus is going to tie up with several industries, से TCS, IBM, ठीक है, उनके साथ मतलब टाई अप करके जो कंप्लीट हमारा जो मतलब लक्ष्य है कि 100% Campus प्लेसमेंट, मतलब वो आइदर वो Campus में नौकरी मिले, नहीं तो कुछ बच्चे अगर Campus में नहीं जाना चाहते, हायर स्टडी करना चाहते हैं, तो उसका भी ऑप्शन हमारी यूनिवर्सिटी में हमने जो स्किल डेवलप किए उस पर लैटरल एंट्री में बीटेक कोर्स में सेकेंड ईयर में जा सकते हैं। प्लस जो यहाँ पे एक स्पेशल कोर्स चालू किया गया डेटा एनालिटिक का बीएससी, उस पर सेकेंड ईयर में जा सकते हैं। तो ऑल द कॉर्पोरेशंस मतलब मेन ऑब्जेक्टिव्स वही है कि students will be capable to deliver themselves, and it is our immense pleasure that in near future we will uh, feel proud that we have produced some students, they have the competency to execute and uh, they would, will have the capability to execute themselves in an efficient and